हलो नमस्कार में नाम हैमित सिंग मैं एक एक्टर हूँ एक फिल्मेकर हूँ और मैं आप स्वागत करता हूँ अपने इस यूट्यूब चनल पर और ये सपोर्ट किया जा रहा है सी आई एमेस एम ई के द्वारा तो दोस्तो एक्टर बढ़ने के लिए जो भी मैं बातें यहाँ पर करता हूँ मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोगों को बहुत पसंद आ रहे होंगी और आप सभी लोग बहुत कुछ सीख भी रहे होंगे यकिनन इसी श्रंखला में मैं आगे बढ़ता रहूँगा और मैं उम्मीद करूँगा कि आप सभी लोग अक्टर बढ़ने के लिए जो भी चीज़ें होते हैं उनको एट लिस्ट बेसिक इस्तर पर तो आपको पता हो कि क्या होता है तो आज उसी श्रंखला में मैं बात करने जा रहा हूँ कि ऑडिशन और प्रोफाइल क्या होता है हमारे इ दोनों अलग है या फिर दोनों ही सेम चीज़े हैं तो मैं आपको बता देता हूँ कि ऑडिशन अगर मैं बेसिक से बात करूँ तो अगर मैं करूँ तो मैं पहले स्टार्टिंग से बात करूँ तो देखे क्या होता है कि जैसे आप माली जी आप एक किसी जॉब के लिए कहीं से आपको जॉब देना है किसी कंपनी में तो आपको क्या करना पड़ता है सबसे पहले आपको एक एक एचार के पर जाकर अपना इंटर्वी देना पड़ता है अपने बारे में अपना इंटर्ड़क्शन देना पड़ता है बहुत सारी बाते हैं वह आपसे कुछ कोश एक्टिंग के फील्ड के लिए करे इस तो क्या होते हैं वह आपका अडिशन लेते हैं या पर उनके जो इंटर्न होते हैं, जो उनके यहां पर सीखने आयोए होते हैं, वो लोग आपका ओडिशन लेंगा, आप ज़्यादा सोची मत, बस आपका एक जो ओडिशन लेने वाले हैं, वो कौन लेंगे, कास्टिंग डिरेक्टर, ठीक है, इस बात को याद रखेगा, कि जो ओडिशन होता है, वो कास्टिंग डिरेक्टर आपका लेने वाला है, अब कास्टिंग डिरेक्टर जो है, उसमें आपका क्या लेगा, ओडिशन तो एक तरीके से एक बात है, कि आपका इंटर्व्यू है, ओडिशन मतलब इंटर्व्यू, तो इंटर्व्यू मतलब ओडिश के फिइड में आघर का प्रोफाईल का क्या मतलब है वैसे तो हमने जो प्रोफाईल सुना है वो बहुत तरीके की चीज़ों होती है जैसे की किसी कंपनी की प्रोफाईल है कैट लॉग है यानि इन तरह की बता देता हूं बड़ा यह सिंपल सी बात है देखिए इसको जादा हाइपर होके सोचने की ज़रूद नहीं है बस आपको बड़ा सिंपल तरीके से बात करने हैं वैसे ही मैं अपनी कई सारे पिछली जो वीडियो हैं उन्हें बात कर चुका हूं अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो उनके लिए बिल्कुल नई वीडियो होने वाली है और बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है तो प्रोफाइल का मतलब होता है कि आप जब भी किसी कास्टिन डिरेक्टर के पास जाएंगे वह आप से आपका नाम पूछेंगे आपके बारे में पूछेंगे फिर पास चुटन कर रहे हैं तो उसके बाद वह आपको जकास्टर के वह को जाते हैं तो उसके बाद वह आपको लेकर जाते हैं एक रूम में उसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे आने वाली वीडियो में तो आडिशन रूम में जाने के बाद वो आपका अडिशन लेते हैं यानि कि आपको जो देना होता है वो अपना प्रोफाइल देना होता है उस प्रोफाइल में आपको बतार एक्टर के तौर पर क्या दे तो यह जो देने का तरीका है, अगर आपने नहीं देखा है हमारी प्रेंगा है तो हमारी सबसे पहली वीडियो है, जो सबसे जादा लोगों ने देखी है, सबसे जादा वीज मिले हैं उस वीडियो को तो वो आप जरूर देखेगा, इस चैनल पर मौजूद है, और पॉपलर प्रोप्लर वीडियो में आपको अरहम से मिल जाएगी प्लीज और जितनी भी जाधातर वीडियो में चैनल पर डली होगे ना वो जाधातर एक्टिंग से रिलेटेड ही अगर आप उसको देखेंगे तो आपको बहुत सारा फाइदा मिलने वाला है तो पहले से बहुत से रा straight और अपना contact number उसके बाद आपका अपना profile बताना हैu राइट तो आपको इसमें ज्यादा Conf aguas ako focus होने कि जरूरत नहीं है कि function or क्या होता आपके अंदर लगता है कि आप बहुत अच्छे अक्टर बन सकते हैं तो आपके लिए ये बहुत बड़ी उपलब्धी होने वाली है मुझे उमीद है आप समझ गए होंगे कि audition और profile में क्या फर्क होता है तो उमीद है कि आप सभी लोग इस वीडियो में बहुत को सीखे होंगे समझ में आया होगा समझ में आया है तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को वीडियो को शेर कीजिए क्योंकि आने वाले समय में ऐसी ही बहुत सारी informative और basic चीजों के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे और A to Z acting के बारे में बात करने वाले हैं अभी लिए मैं इदा चाहूँगा जै हिंद जै भारा जै हो अपना खयाल रखिए